नमस्कार आप देख रहे हैं बॉलिवुड के स्री और मैं हूँ आपके साथ एकताओ में लेकर आए हूँ बॉलिवुड के कुछ लैटिस्ट अपडेट बिग बॉस सोलर के सबसे क्यूट कंटेस्टेंट अब्दू रोजिक अपने डाउन टू अर्थ नेचर और अपने बेशुमार काबिलियत की वज़े से खूबसूर ख्या बटोर रहे हैं जहां वो फिलहार शो से आउट हो चुके हैं वहीं अब्दू अपने पॉर्सनल और प्रोफेसनल लाइफ को लेकर वो लगातार चर्चा में बने हुए हैं इसे बीच अब्दू रोजिक का एक वीडियो अब काफी तीजी से इंटरनेट पर वारल हो रहा है जिसे देखकर अपना हसी रोग पाना भी मुश्किल हो रहा है दरसल अब्दू रोजिक का जो वीडियो इंटरनेट पर वाइल हो रहा है उसमें उनके साथ इंटरनेट सेंसेशन उर्फी जावीद भी नजर आ रही है वहीं उर्फी जावेद हमेशा की तरहीं अपने बोल्ड और अतरंगी ड्रेसेज को लीक लाइम लाइट में बनी रहती है ऐसे में उर्फी और अब्दू के वीडियो ने सोशल मीडिया पर तहल का मचा दिया है वीडियो के सामने आते ही एक बार फिर से नेटिजन्स एक्टिव हो गया है और वाइरल क्लिप पर अपने रियाक्शन्स देने भी शुरू कर दिया है दरसल उर्फी और अब्दू का ये थ्रोबैक वीडियो एक बार फिर से वाडिल हो रहा है यह वीडियो एक इविंट का है जहां पर उर्फी और अब्दू की मुलाकात हुई थी वीडियो में उर्फी ब्लैक कलर की साड़ी पहने अब्दू के बगल में बैठी हुई नजर आ रही है वहीं इस दोरान उर्फी जावेद और बिग बॉस फेम अब्दू रोजिक आपस म बातचित करते दिखाई दे रहे हैं वहीं उर्फी को देखकर ऐसा लग रहा है कि वह अब्दू से मजाग कर रही है ऐसे में उर्फी और अब्दू को साथ बात करता देख सोशल मीडिया यूजर्स ने स्टार के बीच की बातचित को अपने ही वर्जन निकाल दिया है खास वीडियो पर एक यूजर ने कमेंट कर लिखा है कि वह बोल रही है कि कपड़े क्यों पहनते हो तो वहीं दूसरे यूजर्स ने कहा है कि वह अपने ड्रसिंग सेंस के बारे में पूछ रही है कि क्या अब्दू के देश में इसकी इजाजत है या फर नहीं है तो वहीं तीस रहती है और लोगों की आलोशना का भी शिकार हो जाती है मगर उर्फी अपने अजीबों गरीब कपड़ों के रावा अपने बेबाकी के लिए भी जानी जाती है जब भी कोई उर्फी के कपड़ों को लेकर कमेंट करता है तो वह उसे मूँत और जवाब भी देने से पीछे नहीं हटती है लेकिन इन सबसे हटकर आपको उर्फी और अब्दु का यह मज़दार वीडियो कितना पसंद आया यह हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा अवाल अभी के इस रिपोर्ट में बस इतना ही मैं अग्तात्रिपाठी पंचाब के एसरी दिल्ली से अगर पीच को लाइक जरूर करें और अगर आप मारे वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले